हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू आवर चैनल करन्बल क्लास चेज तो बच्छो आज हम क्लास सेवन करन्बल स्मार्ट जो साइन्स है उसका चैप्टर नूमर टैन लेक्टिक करेंट एंड इस एफेक्ट को स्टेडि करेंगे सब्सक्राइब करें और जो आपके क्लास में से उसने वीडियो जरूर श्यार कीजिए यह मेरे आप से मिल रूकेस्ट है लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब इस वीडियो एंड इस चैनल ओके लैट इस स्टार्ट दा चैप्टर अबर वियो अब लेसेजरन का हम देखते हैं तो इसमें हम क्या का चीज़ पढ़ने बाले हैं तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे electric circuit के बारे में hitting effect of electric current मतलब कि electric current जो होते हैं उसके effects होते हैं एक तो hitting effect होता है एक magnetic effect होता है तो दोनों effects के बारे में steady करेंगे और conductor, insulator और resistance के होता है उनके बारे में पढ़ेंगे तो देखो we use electricity in our home, office, school, factory हम सब में electricity के use करते हैं और it is the most convenient form of energy मतलब यह बहुत ही आसान form energy की when you feel hot in summer you switch on the fan and the fan start moving ठीक है जैसे आप summers में अपने आपको hot feel करते हो तो आप fan का यूज करते हो ठीक है have you ever thought that how a fan which is is at the distance of about 8 or 10 feet from the switch start moving as soon as you turn on मतलब कि जो आपका fan है आप जैसे switch on करते हो तो चलने लग जाता है जबकि fan काफी दूर है switch से ऐसे similarly if you turn off the switch आप उस switch को turn off करोगे तो आपका जो fan है वो बंद हो जाएगा ठीक है ना the power that make the fan move is called electric charge तो वो पावर जो की उस fan को ठीक है move करा रही है या फिर moving fan को बंद करा रही है तो उस पावर को हम electric charge कहते हैं तब flow of electric charge is called electric current और electric charge की जो flow है या electric charge का किसी circuit में flow होना उस electric current कहलाता है and the path which is moves is called electric circuit और वह पाथ जिसमें की electric current या electric charge मूव करते हैं हम उस पाथ को electric circuit कहते हैं तीक है जैसे आपका fan यहां पे है तीक है ना आपका switch board इदर है इदर से जो wiring जा रही है तो यह wiring का जो पाथ मन रहा है इसे हम electric circuit कहते हैं आगे हम electric circuits के बारे में पढ़ेंगे भी ठीक है ना और ऐसा यूनिट जो होती है electric current की वह ampere होती है अंडरलाइन का लोग पर इंपोर्टेंट है ठीक है बड़िज्टाइब यूनिट ओफ एलेक्टिक current ठीक है अलेक्टिक करेंट को हम एंपेर में मेजर करते हैं और एंपेर का जो सिंबल है वो ए है अलेक्टिक करेंट फ्लोज ओनली इप देर ही सूर्स एक अंड़क्टर एंड अनब्रॉकन और खुश्ट पात ठीक है ना मतलब कि अलेक्टिक करेंट सिर्फ एक क्लोज पात में ही फिलो होता है तो एक अलेक्टिक करेंट को एक पात प्रॉबैट करता है फिलो का ठीक है तो वह सभी पड़ एलेक्टिक सर्कुट से वारे में कि एलेक्टिक सर्कुट कैसे होते हैं क्या होता है तो एलेक्टिक सर्कुट इस एक कंटूनियस पाथ ऑफ फिलो अप एलेक्टिक सर्कुट एलेक्टिक के फिलो का कंटूनिस पाथ है जिसमें सथे세 ilektive charge फिलो होते हैं एक्र कॉरूं में कम्पोनंस सबस्क्राइब 1917 और पायर्व तो ही है चार्ड होना कि अनरजी औरपकी सब्सक्राइब हो सकते हैं सो बेन तर्च टर्ण यूण चैसि जार्ण टर्ण करते है तो जो चार्ड है मदलब आपका जो जहांसे भी चार्ण आ रहा है अगर दो शैयल देया तोलो से यां ना तो ना तो मैंना टाथ अब्रकर दिता है दाफ्यों अफीचार्ज त्हाइन चार्ज इस आप्यों इस उर्ट can tlt süeg चायद मतलब चार्ज का जो फिलो होता है ये कुलिग्ण करेंट के ओपोजिट होता है जैसे आपको जो एरो दिका रहा ह् us एलेक्टिक चार्ज है जो कि ऐसे फ्लोव रहा है तो आपका ऐसे फ्ली मिझा पैसल डायुअ यह जो है उसक्तर ओने को अजय्च ते व्योट करन ट्जिस की पैसल सोथ है यहां पर आप वल्प के यूज कर सकते हो यह आपके कंपोनेंट्स है तो आपके नहीं होते है देकर तो आपके जोटी वाली जो लाइन ह는 वह आपके नेगिटिव चार्ज को सुकरती एंट. तो इस इस डांग्राम में चार्ज की डा लारेक्शन है, आपके देको करेंट की डारेक्शन होगी तो आपके दिखो current के डारेक्शन दर होगी ठीक है just opposite चलो बात कर लेते हैं component of the circuits के बारे में और components के symbol क्या होते हैं तो दिखो component में आपके cell, valve, wire, switchage, electric और ठीक है सारे component होते हैं for the static circuit we have generally draw simple diagrams मतलब कि हम इनकी कुछ simple diagram draw करते हैं जिने symbol कहते हैं जैसे valve का symbol ही होता है ठीक है ना for example we have to be draw a simple circuit having a cell, switch, valve, wire, ठीक है have to be show the circuit when switch is on, off, it is like to be shown in figure alongside, it is certainly very inconvenient hence standard symbols are used to be draw circuits मतलब की पही हम हमारा electric जो circuit होता है उसमें valve का battery का ठीक है और switch का use करते हैं बट हम यहां पर यह हमारी battery है तो हम इनकी original जो diagram से उनका use नहीं करते हैं इनकी जगा हम इनकी symbols use करते हैं जैसे battery ऐसी होती है लेकिन battery का symbol हम यह वाला use करते हैं ठीक है यह positive है और यह negative है ठीक है ऐसे आपका bulb ऐसा होता है लेकिन bulb का symbol हम यह वाला use करते हैं ठीक है यह bulb का symbol है ऐसे आपका switch to original जैसा भी है बट हम यहां पर switch का जो है ऐसा use करते हैं ठीक है यह भी switch है यह फिर ऐसे भी use करते हैं ठीक है तो यह हम इनके symbols पढ़ रहे हैं आगे देखो fact file में कहते रहे हुआ है the magnitude of an electric current ठीक है electric current के magnitude को emitter से major किया जाता है ठीक है emitter से major किया जाता है electric current ठीक है अगर हम यह major करना है कि इस circuit में कितना electric current flow हो रहा है तो हम यहां पर ठीक है बीच में emitter लगा सकते हैं और emitter का का जो symbol होता है वो circuit में ऐसे ओता है ठीक है emitter का काम है electric current को major करना ठीक है अगर बॉल्टीज को major करना चाते हैं तो तो बॉल्टेज का symbol हम लगा सकते हैं ये ऐसा इस symbol voltage को होता है इस वी ar is voltage का symbol है एटिके लेकिन बॉल्टेज को हम मतलब यहां पर नहीं लगख सकते डिकें umणर इतरी अग्रध छिमस को अग्रहें लगाना है तो इसको पहले ऐसकी का में चिबर definitely let me enjoy जो सिंबल एह सब्सक्राइब तो यह बर तो वेल वार्व हुंप मिट्क तो एफ अनिक dennisन में हम यह वाला बनाते है और कि कंडिस्टन में यह ड्रोइंग कर देते हैं लग से देखो यह ठीक है यह से पता चल रहा है कि बहुत जल रहा है ठीक है और अगर आपकी कंडिस्टन है तो आपकी कंडिस्टन में हम यह ड्रोइंग नहीं करते हैं ठीक है सिंपल ऐसे रखते हैं नेच्ट हैं चुश की तो सुच में ऊ में पॉजिशन आपके ऐसे होतीب मतलब यह पार्ला पार्ट से अजुन से होती है उसमें मतलब जोनव पार्ट करनेक्टेट से होते हैं ऐसे हो सकता है जैसे में बतायता हाँ है कि आप यह Red लगा दू तू सेल माप वैसे भी यह करना पड़ेगा ये टूशेल की बैटरी हो गई तर अगर आपको उथ्टरी करना तो इसको पागर बढ़ा दो एक और शाल लगा दिया को लगा दो ऐसी एक को लगा दो ऐसे ठीक है शेल बढ़ते जाते हैं तो बैटरी के संबल आपका बायर के संबल आपका स्ट्रेट लाइन होती है कि यह सारे सिंबल हम सर्कृट को बनाने में यूज करते हैं अगर पढ़ते हैं तो इससे की हम रेक्टिक करेंट को लेते हैं यानिकी सोर्स आप दा पताई दिया मैंने आपको यह पॉजिटिव टर्मिनल है यह नेगेटिव टर्मिनल है ठीक है पॉजिटिव को प्लस से और नेगेटिव को वैनिस से सो करते हैं कि फिर पढ़ते हैं सुच के बारे में तो सुच एक डिवाइज है जो कि किसी भी सर्कृट को ओपन और कें थरोड़ मोता है ठीक हैं तो हम उस सर्कृट को अईको सरस्क्राइऑं और सुच को फिया तो सर्कृट इन और तो यिए आपका top कॉ क्लिता है ठीक है नही UCLA क्यों क्योंकि निल्म जल रहा है ठीक है और यहां पर दिखूश स्ट करनेक्ट है यह शुड नहीं in नहीं है कर दो को लो नहीं हो रहा को कि आगए देखो क्लोज और ऊपन सर्कृट इसके बार में भी बात कर देए क्लोज सर्कृट्ट तो यह सब कि दिन देज मैं लक्क्तिक करण्ट फिलो होता है तो जिए आपका close circuit होता है और electric current आपके positive terminal बैक्टरी के positive terminal से negative terminal की तरफ flow होता है तेक है open circuit में जो है आपका electrical contact है वो किसी भी point पर block रहता है मतलब टोटा हुआ रहता है so आपका circuit open रहता है जैसे मैंने बताया था देखो यहाँ पर तेक है पूरा बायर मतलब connected नहीं है यह बाला पार्ट इस बाले पार्ट से connected नहीं है तो यह circuit आपका off है जाने की circuit open है अब हम बात करते हैं बैटरी की तीक है तो बैटरी मैंने बताया दिया electrical cell are used to be run number of device in our daily life जैसे टीबी रिमोट है तीक है टॉर्च है transistor है radio है इन सभी में हम electric cell मतलब जो electric cells है उनका use करते हैं बहुत चीज हैं उनमें भी यूज करते हैं तीक है और भी काफी appliances है जिन में electric cell का use करते हैं तो combination of cells is called battery underline कर लो इसको ठीक है battery कोई अलग चीज नहीं है combination of cells battery है अगर आप एक cell लगाओगे तीक है तो यह भी battery एक cell की battery हो गई ठीक है अगर आप दो cell लगाओगे तो इसमें एक और जोड़ दो देखो यह लोग दो cell की battery हो गई एक और लगाना चाहते एक और जोड़ दो तीन cell की battery हो गई यह बंच एल टू चैल और एक तरी cell ठीक है तो combination of cell is called battery ठीक है तो देखो यह आपका बंच सेल है यहाँ पर देखो दो cell को connect किया गया है तो battery बना ले के लिए हम ऐसे connect करते हैं और connect करने का जो वो है system वो भी देख लो positive को negative से ठीक है पॉजिटिव को negative से ठीक है और यह positive और यह negative ठीक है यहाँ पर आप बलब लगा दो और हमसे ग्लो हो जाएगा ठीक है यह सिस्टम है आगे नेस्ट पीस पर हम देखते हैं to make an electric cell क्या हम electric circuit बना सकते हैं तो बिलकुर बना सकते हैं ठीक है हम ये एक cell लेगे और एक बल्ब लेगे ठीक है और फुर्द दो बायर से लेगे ठीक है एक positive बायर को आपको यहाँ पर लगाना है बल्ब के बाहर के SHAPPE और इसको आपको नीची SHOOP लगाना है ठीक है आपका बल्ब ग लो हो जाएका तो यह आपका close circuit हो गया अगर आप एक बायर को अठाद हो गए तो आपका बल्प गुलो नहीं हो गा तो यह आपका open circuit हो गया अगर बात करते हैं conductors और insulator की तीक है conductors वो होते हैं जो कि अलाव करते हैं electric current को पास त्रुग दे मतलब कि conductor वो हैं जो की electric current को अलाव करते हैं वो अठीक्टर है हैं कंड्र आपके सारे मेटल्स एक बेकलाइट एक तरचे इंसुलेटर है ति कर वगेरा के जो हैं यो वह बनाने में करते हैं आपने दिखो गूंगा कूटर का जो हैंड्ट होता है फो बंगव करता है वो ऐकेकर बाद कर लगा होता है ठीके न आगे बात करते हैं resistance ठीक है kiedy resistance क्यों होता है ? तो simple शी बात है देखो जो current के fellow का pushed करता है वे आपका resistance होता है तो देखो एपरी substance has a tendency to approach the flow of current पासिंग थ्रोगिट मतलब हर सबस्टेंश की यह टेडेंशी होती है कि वो जो भी उनमें करेंट पास होता है वो उसका अपोच करता है तो इस टेडेंशी को ही हम रेसिस्टेंश कहते हैं ठीक है ना मतलब कि किसी मैटरियल की प्रॉपर्टी जो की उसके एलेक्टिक करेंट के फिलो का पोच करती है उसे हम रेसिस्टेंश कहते हैं दा लोवर एसिस्टेंश ओप अबजेक्ट दा ग्रेटर करेंट देखो अंडरलाइन कर लो बहुत इंपोर्टेंट लेन यह अगर एसिस्टेंश लो होगा तो करेंट जादा होगा तीक है और आर इकल टू बी अपॉन आई होता है तीक है ना रेसिस्टेंश को जादा करोगे तो करेंट लो होगा करेंट को जादा करोगे तो रेसिस्टेंश लो होगा तो कहने का मतलब इनमें रिवर्स उल्टी सुल्टा मतलब की अपॉजिट रिलेसेंश इप होती है तो यह अगर हमें किसी सरकेट में करेंट जादा लेनी है तो हमें उस सरकेट में रेसिस्टेंश को कम करना पड़ेगा तीक है resistance की जो unit होती है वो om होती है और om का symbol है यह om का symbol है यह mantra जैसे मैंने बताма current की unit आपके ampIR होती है और amp air का symbol आपका A होता है ऐसे om का symbol आपका A होता है arm किसकी unit है resistance की तो जित्ते भी आपके insulators है बो आपके good resistance होते है टीक है वो आपके अच्छे resistance होते हैं क्योंकि वो high resistance को एक तरसे offer करते हैं तब ही तो insulators में current flow नहीं होती क्योंकि वो current का इतना पोज़ करते हैं अब जहां से देखो एक यह wire है तिक है न यह लो एक circuit बना दिया इसमें लगा दिया valve तो simple ची बात है कि valve एक resistance है या नहीं है बिल्कुल है क्योंकि valve जो है इस current को रोक रहा है जो भी current को रोकने के कोशिश करेगा वो resistance है आगे देखते हैं question answers true false बताने है combination of cells is called battery यह true है cells are joined to get lower voltage यह correct cells को हम join करते हैं to get lower voltage तो cells को यह false है the unit of resistance is ampere यह भी false है a switch is a device that used to be open or closed circuit तो यह true है insulators are substance which allow current to pass through them यह false है ठीक है insulator जो है current को पास नहीं करते हैं वो conductor होते हैं जो current को पास करते हैं आगे हम पत्रहें heating effect of the electric current electric current आपका heating effect produce करता है आपने देखोगा जो भी electrical appliances है वो कुछ running के दोरान गरम हो जाती है तो गरम क्यों होती है क्योंकि electric current heating effect को produce करता है और इस property के कारण काफी सारी appliances है जिनका हम यूज करते हैं इस effect के कारण हम काफी सारी appliances का यूज करते हैं जैसे आपका काफी सारी है जैसे electric price है तो भी heating effect पर करती है आपका और भी काफी appliances होती है heater है वो भी electric current के heating effect पर उबर करता है तो देखो वेन दा electric current इस पास तरोगी resistance मतलब जब electric current किसी high resistance से पास होता है तीक है जैसे नाइक्रोम है और copper है यह high resistance होते हैं तीक है तो electric current always converted into heat तो electric current जो उती है वो आपकी heat में करमेट हो जाती है Heat energy में करमेट हो जाती है मतलब electric energy heat energy में करमेट हो जाती है और बो wire को heat up करती है क्येते है Let's perform some activity to observe the heating effect of the electric current हो 2 heating effect of the electric current हेले जासे हमने वाल्ब जला रखा है ठीक है liberality पैसे को hopनेंट मौन जो है इसका बाहर का सथ जो है इक तरी सही गरम होने लग जाता है ठीक है कि इसलिए ह्लुआ होता है कि कि यह क्भा तो आपका electric circuit है या फिर electric current है या फिर electric energy है वो heating effect को सो करती है इसलिए ही वो गरम होता है आगे दिखते हैं एक्टिविटी थर्ड टू सो देट heating effect of the electric current is a naikrom buyer मतलब कि हम यहाप नाikrom buyer से heating effect को सो करते हैं तो देखो नाikrom का जो बायर होता है एक good resistance होता है मतलब कि उसका high resistance होता है तीक है resistance नाइक्रोम का ही होता है नाइक्रोम है टंगिस्टन है यह ऐसे बायर है जिनका resistance हाई होता है तीक है टंगिस्टन का यूज हम बाल्प के अंदर जो वह आप इस्प्रिंग देखते हो तो वह टंगिस्टन की होती है नाइक्रोम का जो यूज है वह हम heating effect के लिए करते हैं काफ़े सारे appliances में जैसे हीटर वगेरा है ठीक है एलेक्ट्रिक गीजर है एलेक्ट्रिक प्रेस है ठीक है तो उन समय में हूं उन्हीं बायर का यूज करते हैं एज हीटिंग परपच जिनका resistance हाई होता है अब यह वाले जो activity है इसमें हमने देखो इलेक्ट्रिक सर्किट बना रखा है ठीक है ना एक कार्ड बॉक्स में यहाल बिन को डाल रखा है और बीच में यह जो पाया रहे है नैक्रोम का लगा रखा है बीच में हमने जैसे हम यहां से सुच कॉन करते हैं तो current flow होती है सर्क होने देते हैं उसके बाद में हम इसको सिच को आफ करके और हम इसको टच करते हैं तो हमें दिखते हैं कि यह जो बायर है वह थोड़ा गरम हो गया है गरम हिसली हो गया है क्योंकि वह heating effect को सूख करता है मतलब कि किसी बायर में हीट जो प्रिडूस होती है वह heating effect के करण होती है and electric current depends on the resistance of the बायर मतलब कि जो heating effect है वो उस particular जो बायर है उसके resistance पर डिपेंड करेगा कि अगर resistance हाई है तो heating effect जादा होगा ठीक है रेसिस्टेंस कम है तो heating effect कम होगा और electric current के magnitude पर भी डिपेंड करता है कि कि कितना electric current जो है उस particular circuit में पास हो रहा है ठीक है अगर देखो higher of the resistance of the material the greater is heat मतलब कि resistance हाई होगा तो heat भी जादा होगी resistance of the wire depends on the nature of the material बलब कि जो material होता है जिसका कि wire बना है उसके nature पर depend करता है उसके land पर depend करता है और उसके thickness पर depend करता है ठीक है यह हम class higher classes में पढ़ेंगे ठीक है अब देखो इसके nature of material पर कैसे depend करता है तो इसका answer है जैसे tungsten और नाइक्रोम ठीक है कि जो बायर होते हैं तो उनका resistance high होता है और जबकि copper है aluminium है इनके जो बायर होते हैं उनका resistance कम होता है ठीक है न तो यह हो गया की दिषटेंग कुसक भूण होगा है टो उसके यॉसके नेजर का को अकॉड़िंग आप पर इतन करता है कि तिकने करता है कि अगर थिकनेस ज्यादा होगी, ठीक है, अगर थिकनेस ज्यादा होगी, ठीक है, तो आपका जो रेसिस्टेंस है, वो कम होगा, और थिकनेस कम होगी, तो रेसिस्टेंस ज्यादा होगा, जो मोटे बायर होते हैं, उनका रेसिस्टेंस कम होता है, और जबकि जो पतले बायर होते हैं, उनका resistance जादा होता है यह है थेक्नेश का मतलब similarly greater the magnitude of current passing तरहोगे बायर greater will be the heat produced और current भी जादा होगी तो heat भी जादा होगी ठीक है तो heating effect किन-किन चीजों पर depend करता है एक बार फिट से repeat करता है एक तो nature of the material पर एक length पर एक थेक्नेश बायर पर और एक current पर depend करता है कि current जादा है तो heating effect जादा होगा next application of the heating effect तो कापी सारी applications है ठीक है एक तो आपके electric iron है electric room meter है immersion rod है, electric toaster है यह सारी चीज़े जो होती है heating effect के ही principle पर बार करती है ठीक है इन सबी appliances में देखो एक coil होती है जिसमें के high resistance होता है इनके जो कोईल होती है जाते नाइकरों बायर की बनी होती है और यह फिर aloge की बनी होती है नाइकरों खुद भी एक aloge है नाइकरों जो है nickel chromium और iron का mixer होता है मतलब इन तीनों चीज़ों से मिल के बनता है नाइकरों बायर जैसे electric current पास होती है इन अप्राइंसेज में तो heating element जो होता है वो बिल्कुल करम हो जाता है red hot color का हो जाता है और उससे heat produce होती है आपने देखोगा heater जो आप जो heater रोम heater यूज़ करते हो तो उसकी जो अंदर की बायर है मतलब जो बिल्कुल गरम हो जाती है red color के हो जाती है और जो की heat produce करती है ठीक है और यहाँ पर हम ये ये जो filament देख रहे है ठीक है ये जो spring type का filament होता है वालप में तो ये भी tungsten का मना होता है ठीक है और tungsten और आपका ये nachrome ठीक है ये दोनों ही क्या है गुड के वो high resistance को सो करते हैं मतलब कि heating के लिए high resistance ही चाहिए और ये high resistance को ही सो करते हैं ठीक है next page पर दिखते हैं आगे हम बात करते हैं electric filament की बारे में electric filament जो होता है बल्प का वो भी tungsten का बना होता है बताई दिया मैंने आपको ठीक है तो tungsten भी high resistance वाला होता है और वो भी एक तरह से मिट होता है मतलब कि light और heat प्रोडूज करता है so हम electric bulb not only produce light but also gives the heat मतलब heat और light दोनों देता है electric bulb this lead to be besties of the electricity hence electrical bulbs are not power efficient मतलब इसमें electricity का waste होता है क्योंकि simple से बात है बल्प के युज हम करते है light के लिए लेकिन वो light के साथ-साथ heat को भी देता है तो waste ही तो है इसलिए यह power efficient नहीं होते है light के लिए आगे इनकी जगह हम CFL का use करते है ठीक है na CFL जो होती है वो power efficient होती है मतलब कि power उनमें कम power में हमें काम चल जाता है मतलब कम power में अच्छी light देता है CFL अब इस्टेज अप electricity can be reduced ठीक है using CFL CFL का जो full farm होता है वो होता है compact fluorescent lamp ठीक है तो fluorescent tube lights मतलब कि tube light के यूज़ कर सकते हैं या फिर ऐसी CFL साथ है उनका यूज़ कर सकते हैं instead of the electric bulb मतलब बलब के जगह क्योंकि they do not work on the principle of the heating effect मतलब कि ये heating effect पर work नहीं करते हैं मतलब कि ये heat produce नहीं करते हैं जबकि bulb जो है light के साथ heat भी produce करता है इसलिए वो power efficient नहीं है Shuffle can be fixed in ordinary bulbs holder that are used to be electrical bulbs लगशे फिलकों electric bulb की जगह हम उनी होल्टर में लगा सकते हैं the running cost of a shuffles and fluorescent tube light is much less as they consume less electricity as last longer मतलब कि इनका जो ये कम energy को consume करते हैं और अच्छे light देते हैं हमें before buying an electrical appliances look the ISI mark मतलब कि ISI mark को हमें देखना चाहिए जब भी हम किसी electrical appliances को purchase कर रहे हैं buy कर रहे हैं तो दीक है ISI का full form होता है इंडियन standard institute तो ये ISI mark हमें देखना चाहिए जो कि जरूरी है as this mark ensure data appliances is safe मतलब ये mark आपको इलिए ये ensure करता है कि अप्लाइन जो है safe है और वो energy का besties नहीं करेगी या पिर energy का बहुत कम besties करेगी आगे देखते हैं short circuit और overloading तो देखो तो excessive flow of current मतलब करेंट का ज्यादा flow होना ठीक है न उसके दो रिजन्स होते हैं एक तो है short circuit के करण और एक है overloading के करण ठीक है तो तो देखेक्टिव और डेमेज़ बायर मतलब कि कोई बायर डेखेक्टिव होता है फिर डेमेज होता है तो sometimes the live और neutral पर touch मतलब कि live बायर और neutral पर जो होते हैं एक दूसरी से touch हो जाते हैं ठीक है न और touch होने के कारण ठीक है न रसिस्टेंस जो होता है एक दम जीरो हो जाता है बाद है ऊजिस्टन जो होता है गया है जब लाइब बायर और लाइब और इक दूसरी साथ में तौझ हो जाते हैं तो आपका रिजिस्टन्स है वो जीरो होता है और करेंट जो है बहुत जाता हो जाता है तो इसे sour circuit कहते हैं दिक है निए वह सकता है इस के और एक रीजन से है ऑबर लोडिंग के sour circuit ऑबर लोडिंग से होता है ऑबर लोडिंग का मतलब है कि जो हम किसी circuit पर ठीक है उसके load से जादा appliances को connect कर देते हैं तो connect कर देते हैं तो इससे overloading हो जाती है और overloading के कारण जो है आँ अबर हीटिंग या फिर electrical fire देखिए short circuit होने का chances होता है तो हमें there are various device used to be prevent overloading and short circuit देखिए अब देखो overloading और short circuit को prevent करने के लिए हम switch बोक के करते हैं ठीक है तो आपके लिए एक question यह भी पूछा जाता है कि फ्यूज क्या है फ्यूज का यूज क्या है ठीक है तो फ्यूज accepted device है जो कि electrical circuit में काम में ली जाती है ठीक है और इस बर्क on the principle of hitting effect मतलब कि hitting effect की principle पर ही पर करती है इट प्रेक दा एलेक्टिक सर्किट इफ दे रिजन excessive flow of current is circuit मतलब किसी सर्किट में किसी सर्किट में current का ज्यादा फिलो होता है तो यह melt हो जाती है मतलब कि इन में एक ठीक है ऐसा बायर लगा रहता है जिसका melting point बहुत कम होटा है वो मेप हो जाता है मेंट हो कि पूछ सर्केट को breaking कर देता है मतलब सर्किट को ठीक है अलग कर देता है सो जो सर्क्रिट है appliances है ठीक है होrent यह पाइज होने के बच जाती है 고 जैसे सर्किट में जादा करेंट फिल होता है तो जो बायर है वह अबर हीट हो जाता है जैसे सर्किट ब्रीक हो जाता है अब देखो फ्यूज जो है प्रॉपर रेटिक होते हैं जैसे 5 एंपिर 10 एंपिर अप्यां शोट भी यूजट मतलब किया लग-लग तरह के हमारे होते हैं अब देखो हम पढ़ रहे हैं इसके बारे में एम सीवी ठीक है एम सीवी क्या है इसका फुल फॉर्म होता है मिनीचर सर्किट प्रेकर अजिल क्या है हम फ्लूज की जगाए एम सीवी का यूज करते हैं ठीक है और दीज आर सुचेज देट टर्न ऑफ दा ऑटोमेंटिकली वेन लाइट इस बैन करेंट इस इंदा सर्किट एक्सिस्ट मतलब की जो एम सीवी में जो सुट होते हैं यह उट्मेटिक वर करते हैं मतलब कि अगर किसी साकिट में ठीक करेंट जादा है तो एम सीवी का जो इस स करेक्ट हो जाता है ठीक है तो mcb जो है वो अपने आपी on position में आ जाती है कहने के मतलब कि on off अपने आप हो जाता है ठीक है तो इसलिए mcb better है switch के आगे बात करते हूं ठीक है कार्डेश फ्यूज के बारे में तो यह कार्डेश फ्यूज है ठीक है ना नाओडेश इन सब में इस फ्यूज का यूज के जाता है तो यह भी यह काम करता है सर्कृट को ब्रेकर देता है जब पाबर जादा हो जाती है एक्सेश जी वह जाती है ठीक है सौर्ट सर्कृट की कंडिशन में अब बात करते हैं टाइम टू कॉश्चन आंसर की तो देखो आंसर दा फ्लोबिंग कॉश्चन है वाट इस दा फूल फॉर्म ऑप mcb मिनिशर सर्कृट ब्रेकर ऑबलोडिंग के होती है भी अहम जैस्ट पढ़ेते वाट 250 टाइटिंग अलिमेंट जो होते हैं वह एटिंग एफेक्ट को कौज करते हैं मतलब की नैख्रोम और टंस्टन इसका अंसरों का दोना इटिंग एलिमेंट हैं आगे दिखो मैंनेटीटीट अब देलेक्टिक करेंट अब एक एफेक्ट तो पढ़ लिए हीटिंग इफेक्ट अब मैंनेटीट एकफेक्ट पढ़ते हैं आपने नोटिस के होगा कि जो मैंनेटीटीट कंपास है तीक है यह तो आप जानते हो कि मैंनेटीटीट जो कंपास है उसमें जो नीडल होती है वो हमेशन नौर्थ और साउथ डिरेक्शन को इस हो करती है हुआ है इस लिए होता है क्योंकि हमारा जो करेंटीट इफयक्ट को सो करता है मैंनेटिक इफेक्ट को सो करता है है ठीक है एंस क्रिश्चन और रस्टेट बाज दा फास्ट भी जोग नोटिश दा डिफ्लेक्शन ओब दा कमपास निडल बैन करेंट बाज मेड टू पास्ट रोग दा वायर मतलब की हैंस क्रिश्चन और जो रस्टेट है वो पहले रहती थे जन्हों में इस कमपास निडल में देखें कमपास निडल के डिफ्लेक्शन को देखा था ठीक है जब उन्होंने किसी बायर मतलब करेंट वाले वायर के पास में कमपास बॉक्स को रखाता तो उसमें डिफ्लेक्शन उन्हें दिखा दिया ठीक है एक्रेट फोर है जिसमें हमने तो करना है कि कर्इंट कि जो बायर होता है चीज है तो है श्रमल चुछ में जो करेंट बायर होता है मेंगनेटिक एफेक्ट को सू करता है ठीक है वायर एक मेंगनेट की जैसा ब्याइब करता है और इसी ब्याइबियर के कारण हम इसे मेंगनेटिक एफेक्ट कहते हैं और ऐसी वायर को एक्टो मेंगनेट बनाने के लिए काम में लिए जाता है मतलब की यहीं लक्टो मेंगनेट है लिए इसमें हम देख रहे हैं टूसो दैट मैंगनेटिक फिल्ड इस इंदूच्ट बाइए एलेक्टिक करेंट है तो, तो देखो, magnetic field create होता है, क्योंकि magnetic field इसलिए create होता है, क्योंकि wire है इसमें current flow होती है, तो यह magnetic के तरह विवार करता है, wave करता है, और मेंटिक फिलेड होता है अगर हम ज़ादा करेंट को फिलो करते हैं तो जादा मेंटिक के गरेड होता है ठीकर लां तो ये अक्टिविटि पड़ लीजे आपधा जाएगी समझ में आगे देखते हैं ब desta कि बाहु थे कर दाकि तो एक मैने तिक रफार भूर करता है तुए वास ही है सद्राइंग क्रेंट एक कर घर बढ़ाते हैं तो मेयनिटेज के फ收看 वह बढ़ता एक मैनेटीक फिल्ड का में मतलब है कि में इनिटेज फिल्ड बढ़ता है ठीक है कि आगे देखो अधर्वेंट्स तो अधर्वेंड्स एक्रेंट की सप्लाई की दोबार बनाए जाते हैं जैसे आप देखरों यह कि के ना यह जो नेल है उसको हमने इधर से जोड़ दिया से एंसी और इधर जोड़ दिया से जैसे इस बैटरी से करेंट जाएगा तो यह जो नेल है वह एक तरसे य्यज्म शो क zwar करेगा तेकर तक करेंड जाता रहेगा जब से औरधीय करेंट का इस उसाग्नेट पनाने में पिलिए जाता है एक आंग्नेटथ क۔ पासिंग एन एलेक्टिक करेंट एलेक्टिक करेंट के पास से जो मैंगेट बनाय जाते हैं ठीके ना उन्ने हम एलेक्टो मेंग्णेट कहते हैं और सौब्र एरन को होती है जिसके ऊपर हमें ऐसे बायरकुला नहीं रह गई तब यह नॉर्मल नियल बन जाएगी थीए है जब तर लेक्ष तो देखो तर स्टेंधा इसद्स तरंट के स्टेंध बेंड होती है नमर अग्ट टा टन्स मतलब कि यह जो कोईल बना रहे हैं कितने टन्स लेरो चीडिने जद्ने जादा होंगे ठीक है तो नहीं जादा ज्यादा है तो ज्यादा है तो ज्यादा है नाइक्स टाइर नेचर ऑफ दा गोर मैट्रियल तिक आप कौन से मैट्रियल को यूज कर रहे हो तो आपका जो एलेफ्टो मैट्रियल होगा आगे हम डियागरम देख रहे हैं मैगनेटिक फिल्ड तो मैगनेटिक फिल्ड वो एरिया होता है जहां पर मैगनेटिक जो फोर्स है उसको फिल्ड के जा सकता है तो वो एरिया आपका मैगनेटिक फिल्ड होता है तो यह आपका कम और ज्यादा हो सकता है वो डिमेंड करता है electrical current पे electrical current जादा होगा तो magnetic field भी जादा होगा next हम बात करते है next activity है to make an electromagnet क्या हमें electromagnet बना सकते हैं तो simple जी बात अभी बताया तो था मैं आपको बना सकते हैं यह nail ले ली इसमें wrapping करती है मतलब ऐसे बायर को लेपेट दिया ठीक है कि अगर यहाँ पर देखो आप चोटी चोटी पिन डाल दो आल पिन बगरे डाल दो ठीक है तो जैसे इसमें current पास होगी तो आल पिन अपने आप इस सीच से पक जाएगी क्योंकि यह मैंगनेट बन जाएगा तो आगर देखतें यूचिंग्ट का यूच कहां के जाता है तो और यूच अलक्तिकल अप्ल्सीज में किया जाता है जैसे रेक्टिक बेल है यूच्टिक फैन है Drive situIm मसीन है इन सब में electrow magnet का यूज के जाता है ठीक है और electrow magnet are used to be separate magnetic materials जैसे की आइरन from the metal scraps अलब metal scraps iron को अलग करने के लिए हम electrow magnet का यूज करते है डॉक्टर भी यूज करते है लक्टो मेंट्स का to remove many iron particles ठीक है भिच में have प्रसंट के आइज में अगर कोई कि आयरन पर्टिकल चल जाता है तो उसको निकालने के लिए डॉक्टर में मैंने का यूज करते हैं इस्टिल वर्क्स में एंडिस्क्रप यार्ड में भी हैवी लोड्स को लिफ्ट करने में को देट करें में अगे lस जो हम कि यूज की जाता है करें में आगे जो पढ़ रहे हैocal जो हैल्यक्टिब जिप्ट की वारे में कैसी जो है ठीक है ना बार-बार और इससे आपकी एलेक्टिकल बेल बचती है ठीक है और यह आपका लग्ट्र मेंट है क्योंकि इसमें कोईलिंग रहती है ठीक है अब देखो जहां से बनेंड ऑप टाइल्ट्र मेंट इस कनेक्टेड टूदा पॉजिट्टिव टर्मिनल लग्ट्र में dependent जो होता है वहां पॉजिटेव टर्मिल यस इसमें आपके कोउलिंग हो सब्सक्राइगी तेकर नेगटिव जो होता है कॉंटक्ट इसक्रूज से करेंक्ट रोता है तेको दान से यह आपका एक बायर इदर गया इसमें आपके कोईलिंग हो जाएगी ठीक है और दूसरा बायर जो है वह आपके इदर जाके स्विच लगा दिया और यहां पर जाके इससे करेंक्ट हो देखे रहे हो यह है अपके मेंटल की स्ट्रीप दूसरा बायर इस से करेंटेड होता है पहला बायर अपनी और खीचे गई और इस स्ट्रीप को खिचेगा तो इस स्ट्रीप से ही हेमर केंट करेंगा है तो इस ट्रीप को जैसे यह मेंगनेट बार-बार कीज़ेगा तो हैमर भी इस कोंग पर बार-बार टन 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 मतलब यह आवाज करेगा ठीक है विशी इसाफ से जो है यह आपका बार करता है तो देख लो बरकिंग में वैन यू प्रेश ता स्विच जैसे हम स्विच बैल की स पास होता है तो अटकता आरेण स्ट्रीप मेंलब एलक्टो मेंगनेट जो है वो आरेण श्टिप से अटेच हो है यह हम ठीक है तो हैमर जो है वह गॉंग पर प्रेदूज होता है मतलब लगवार गरता और गिरता है और गिरने की कारण आप अब ऑग अज पिल्टूज हो तो यह आरेन के जो स्ट्रीप अपनी और कींच रहा है तो स्ट्रीप को खींचेगा तो यह हमर तो यह पोजिशन है और यह ऑप पोजिस्टिन नहीं तो यह आपका चैप्टर कंप्यट हो गया है अब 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 दा स्टेप्स एक्यूग सक्सिजन एक क्यूग कंतरान में रिपीट होते रहते हैं तो गंटी जो होती है है आगे देखते हैं हम यह कुशन्स तो एन एलेक्टिक वैल पर सोन एटिंग सोरी मैंनेटिक इफेक्ट तो मैंनेटिक आए यहां पर ही और आल्सो यूज्ट इन मेडिकल साइंस ठीक है तो एलेक्टो मैंगिट्स आएगा ता नमर आप विल्स वर भी सम बांड अरूंड निजनेघस में अंसरा चाहिए अज्यचा एक सब्सक्राइब ऑगी सब्सक्राइब है करें तो यह बन्तुर्ण आए तो इस अलेक्टिक यह सट्रोंग आणीटैंस पर सब्सक्राइब भी निजनेट यह सब्सक्राइब करद आए जैना का था कि आपको वीडियो पसंदा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए पाई